हे गाईस स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं स्पीड टेस्ट Redmi Note 7 Pro और Redmi Note 7S का दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पहले बात कर लेते हैं दोनों ही डिवैसेस के प्रोसेसर्स की दोस्तो Redmi Note 7S में हमें मिलता है Qualcomm का Snapdragon 660 प्रोसेसर जो की 14 nm की टेकनोलोजी पर बना है इसमें Cryo 260 CPU का यूज किया गया है जिससे कि हमें 2.2 GHz तक की क्लोग स्पीड इस प्रोसेसर में देखने को मिल जाती है दोस्तो Redmi Note 7 Pro में हमें मिलता है Qualcomm का Snapdragon 675 प्रोसेसर जो की 11 nm की टेकनोलोजी पर बना है इसमें Cryo 460 CPU का यूज किया गया है जिससे कि हमें 2.0 GHz तक की क्लोग स्पीड इस प्रोसेसर में देखने को मिल जाती है दोस्तों स्पीड टेस्ट के लिए हमने दोनों ही डिवाइसस के 4GB, 64GB वाले वेरियंट लिए हैं अब चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू कर लेते हैं चलिए दोस्तों पहले दोनों ही डिवाइसस को रिस्टार्ट करते हैं देखते हैं कि कौन सा डिवाइस रिस्टार्टिंग टेस्ट का बिनर होता है दोस्तो जैसा कि हमने यहाँ देखा Redmi Note 7 Pro, Redmi Note 7S से पहले ही स्टार्ट हो गया है इस प्रकार रिस्टार्टिंग केस्ट का बिनर Redmi Note 7 Pro होता है अब चलते हैं दोस्तों स्पीड टेस्ट के फर्स राउंड के और इस राउंड में हम दोनों ही डिवाइसे में सेम टाइम पर एप्लिकेशन को ओपन करेंगे अब चलते हैं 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 दोस्तों जैसा कि हमने देखा रेड्मी नोट 7 प्रो ने यहां पांच एपलिकसंस को फास्ट ओपन किया जिबकि रेड्मी नोट 7 ने किवल तीन एपलिकसंस को फास्ट ओपन किया तो इस परकार फास्ट राउंड का विनर रेड्मी नोट 7 प्रो होता है अब चलते हैं दोस्तों स्पीड टेस्ट के सिगन राउंड की ओर और इस राउंड में पेले तो सभी एपलिकसंस को ओपन कर टाइम केलकुलेट करेंगे इसके बाद इन्हें रियोपन करके टोटल टाइम निकालेंगे कर दो एक ले और रेड्मी एपलिकसंससप्टा लाईंड की लेते हैं झाल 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 जब कि Cum? धू Tribe दोस्तों जब कि हमने देखा सभी एप्पलेसेंज को एपन करने में Redmi Note 7S एलिए 1-42 सेकंडS जब कि Redmi Note 7 Pro ने लिए केवी 1-35 सेकंडS और सभी एप्लेसेंज को री ओपन करने में Redmi Note 7S ने लिए 2-24 सेकंडS जबकि Redmi Note 7 Pro ने लिए केवल 2 मिनिट्स तो इस प्रकार 2nd round का विनर भी Redmi Note 7 Pro होता है तो आज के इस वीडियों बस इतना ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और इस प्रकार के इंट्रेस्टिंग वीडियों को देखने के लिए आपके भाई की चैनल VL Technical को सब्सक्राइब कर घंटी बजा दीजिए वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद